Hello everyone, this is Prashant and welcome to our YouTube channel The Learning Capital. दोस्तों, top ten best objective questions की सीरीज का ये हमारा चौथा वीडियो है। इससे पहले हमने तीन वीडियो करी हैं, तीनों वीडियोज़ में अच्छा खासा रिस्पांस मिला है और उम्मीद यही है कि आगे आने वाली वीडियोज़ में भी अच्छा रिस्पांस मिलेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आज के अपने पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? In which state the Similipal biosphere reserve located? Option दिए गए हैं उत्तराखंड, गुजरात, मध्य प्रदेश, गुजरात या फिर उड़ीसा। तो दोस्तों इसका सही जवाब है Orissa, option number D. Orissa राज्य के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में अपना सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व स्थित है, लोकेटेड है। ठीक है, ये इस्टेब्लिश कब हुआ था? तो ये इस्टेब्लिश हुआ था 1994 में, 1994 में इस्टेब्लिश हुआ था। और ये फेमस किसके लिए है? तो ये फेमस है रॉयल बंगाल टाइगर के लिए। अब इनकी बात कर लें तो इनकी बात करते हैं, गुजरात की बात कर लें सबसे पहले तो गुजरात में the great Rann of Kutch biosphere reserve located है। ये इस्टेब्लिश हुआ था 2008 में और ये फेमस किसके लिए है? तो ये फेमस है जंगली गधे के लिए। मध्य प्रदेश की बात कर लें तो मध्य प्रदेश की, मध्य प्रदेश में तीन बायोस्फीयर रिजर्व स्थित हैं। पहला है पन्ना, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व। तो पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व इस, वो इस्टेब्लिश हुआ था अपना 2011 में, 2011 में। और ये फेमस किसके लिए? तो ये फेमस है टाइगर, चीतल, चिंकारा और सांभर के लिए। एक और बायोस्फीयर रिजर्व है पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व, ये इस्टेब्लिश हुआ था 1999 में और ये फेमस किसके लिए? तो ये फेमस है जायंट स्क्वायरल और फ्लाइंग स्क्वायरल के लिए। ठीक है, उत्तराखंड और एक और बायोस्फीयर रिजर्व स्थित है मध्य प्रदेश में, अचानक मार अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व, ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर में स्थित है। ठीक है, और ये फेमस किसके लिए? तो ये फेमस है इंडियन वाइल्ड डॉग के लिए। उत्तराखंड के बायोस्फीयर रिजर्व की बात कर लें तो उत्तराखंड में एक बायोस्फीयर रिजर्व स्थित है, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व। ये नेशनल पार्क भी है बायोस्फीयर रिजर्व होने के साथ साथ। ये इस्टेब्लिश कब हुआ था? तो ये इस्टेब्लिश हुआ था nineteen six, nineteen six, eighty six में। ठीक है, और ये फेमस किसके लिए? तो स्नो लेपर्ड और हिमालयन ब्लैक बियर के लिए ये फेमस है। ठीक है दोस्तों, अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, हमारे संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता के अंत की बात कही गई है? Which article of our constitution described about the abolition of untouchability? Option दिए गए हैं आर्टिकल 17, आर्टिकल 40, आर्टिकल 18 या फिर नन ऑफ दीज। तो दोस्तों इसका सही जवाब है आर्टिकल नंबर 17। आर्टिकल नंबर सेवनटीन में है। आर्टिकल नंबर सेवनटीन में छुआछूत और अस्पृश्यता के अंत की बात कही गई है, उनका निषेध किया गया है और साथ ही इसको कानूनन अपराध भी माना गया है, ठीक है। अब आर्टिकल नंबर फोर्टी की बात कर लें तो आर्टिकल नंबर फोर्टी में है ग्राम पंचायतों के गठन की बात है। इसमें ग्राम पंचायतों के गठन की बात कही गई है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत्स, ठीक है। और आर्टिकल नंबर एटीन की बात कर लें तो आर्टिकल नंबर एटीन में है उपाधियों का अंत, जो राजाओं महाराजाओं को उपाधियां दी जाती हैं उनके अंत, अंत की बात कही गई है, ठीक है। इनमें वो उपाधियां शामिल नहीं होती जो राज्य, जो सरकार द्वारा दी जाती हैं और, ए, सैनिक उपाधियां हैं, ठीक है, जैसे कि परमवीर चक्र हो गया अपना या फिर भारत रत्न। अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो हमारा अगला क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन है आज का, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? What is the chemical formula of gypsum? Option दिए गए हैं A L two O three into two H two O, N A C L, C A C O three या फिर C A S O four into two H two. तो दोस्तों इसका सही जवाब है C A S O four into two H two O. ये जिप्सम का केमिकल फार्मूला होता है, ठीक है। और जिप्सम को जब 140 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म कर दिया जाता है तो इससे डेढ़ भाग जल निकल जाता है और इस फिर क्या बनता है, पीओपी। पीओपी बनता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। और ये जिप्सम जो है वो कैल्शियम का अयस्क होता है। इसकी बात कर ले सी ए सी ओ थ्री, तो C A C O three calcium carbonate का, ए, कैल्शियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र है और इसमें कैल्शियम कार्बोनेट का है और जो अयस्क है वो किसका है, कैल्शियम का अयस्क है, कैल्शियम कार्बोनेट। N A C L की बात कर लें तो इसको सोडियम क्लोराइड या फिर साधारण नमक कहा जाता है और ये सोडियम का अयस्क है, सोडियम का अयस्क है। A L, A L two O three into two H two O, ये बॉक्साइट का रासायनिक सूत्र होता है, ठीक है। बॉक्साइट एल्युमिनियम का अयस्क होता है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, मलेरिया निम्नलिखित में से किस कारक के कारण होता है? Malaria is caused by which of the following factors? Option दिए गए हैं प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, वायरस या फिर फंगस। तो दोस्तों इसका सही जवाब है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ के कारण होता है अपना मलेरिया। मलेरिया डिजीज जो है प्रोटोजोआ के कारण होती है। इसका वाहक मच्छर कौन सा है? तो मादा एनाफ्लीज मच्छर, फीमेल, फीमेल एनाफ्लीज मॉस्किटो इसका वाहक मच्छर होता है। और प्र-, इससे प्रभावित कौन सा अंग होता है? तो आर बी सीज, अपने R B, R B Cs जो होते हैं रेड ब्लड सेल्स, जिनको इरिथ्रोसाइट भी बोला जाता है, ये प्रभावित होते हैं। और कौन से प्रोटोजोआ, कौन से परजीवी के कारण होता है? तो ये प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है, ठीक है। अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा देश सार्क समूह का हिस्सा नहीं है? Which of the following countries is not the part of SAARC? Option दिए गए हैं इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका या फिर म्यांमार।
तो दोस्तों इसका सही जवाब है म्यांमार। म्यांमार कंट्री सार्क समूह का हिस्सा नहीं है। बाकी सार्क की बात कर लेते हैं तो सार्क का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है South Asian Association Regional Cooperation. इसको हिंदी में क्या बोला जाता है? हिंदी में बोला जाता है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ। अब इसमें सदस्य देश क्या हैं, कितने हैं? तो सदस्य देश आठ सदस्य देश हैं। कौन-कौन से? भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव व अफगानिस्तान। इसमें अपन या ऐसे याद कर सकते हैं कि चीन और म्यांमार को छोड़कर जितने भारत के पड़ोसी देश हैं वो सब इसके सदस्य देश हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ? तो इसका हेडक्वार्टर है काठमांडू में। काठमांडू में इसका हेडक्वार्टर है। काठमांडू है नेपाल की राजधानी। ठीक है दोस्तों, चलिए अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, माओरी जनजाति किस देश में पाई जाती है? The Maori tribe found in which following country. Option दिए गए हैं श्रीलंका, जापान, कनाडा या फिर न्यूजीलैंड। तो दोस्तों जो माओरी ट्राइब है, माओरी जनजाति, वो न्यूजीलैंड में पाई जाती है। ठीक है, जनजातियों का जो परिवेश होता है, जो कल्चर होता है, एकदम सामान्य जीवन से हटकर होता है, ये अपना अलग जीवन जीते हैं। श्रीलंका श्रीलंका के ट्राइब की बात कर लेते हैं तो श्रीलंका में पाई जाती है वेददास ट्राइब, वेददास जनजाति। जापान में, जापान में आइनू जनजाति पाई जाती है, आइनू ट्राइब। और कनाडा में क्या एस्कीमो और रेड इंडियंस पाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता में इनमें से किस प्रजाति के साक्ष्य नहीं मिले हैं? Which of these species is not found in Harappan civilization. Option दिए गए हैं दोस्तों, मंगोलाइट, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट, निग्रो या फिर भूमध्य सागरी, द मेडिटेरियंस। तो दोस्तों इसका सही जवाब है निग्रो। ऐसा माना जाता है कि निग्रो के अलावा सभी प्रजातियों के अवशेष ज़्यादातर मिले हैं हड़प्पा सभ्यता में, निग्रो प्रजाति को छोड़कर। और साथ ही ऐसा माना जाता है कि जो हड़प्पा सभ्यता की शुरुआत है वो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट और भूमध्य सागरी द मेडिटेरियंस, इन्होंने मिलकर की। ठीक है, अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति का सिद्धांत किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत लाया गया था? Poverty eradication and attainment of self reliance object was included in which five year plan. Option दिए गए हैं सेकंड, फोर्थ, एट्थ या फिर फिफ्थ। दूसरी पंचवर्षीय योजना, चौथी पंचवर्षीय योजना, आठवीं पंचवर्षीय योजना या फिर पांचवी पंचवर्षीय। तो दोस्तों इसका सही जवाब है पांचवी पंचवर्षीय योजना। पांचवी पंचवर्षीय योजना में फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में लाया लाया गया था गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति का सिद्धांत, poverty eradication and attainment of self reliance का। ठीक है, इनकी बात कर लें तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में, सेकेंड फाइव ईयर प्लान में समाजवादी समाज की स्थापना करना प्रमुख उद्देश्य था, ठीक है। फोर्थ फाइव ईयर प्लान में आर्थिक आत्मनिर्भरता की प्राप्ति का सिद्धांत था और eighth eighth five year plan में मानव संसाधन का विकास, डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज, इसका सिद्धांत था, ठीक है। अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नौवां क्वेश्चन है हमारा, रग्बी फुटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? How many players played in one side in rugby? Option दिए गए हैं नौ, पंद्रह, सात या फिर छः। तो दोस्तों इसका सही जवाब है पंद्रह। रग्बी फुटबॉल के एक दल में, एक साइड में पंद्रह खिलाड़ी होते हैं, फिफ्टीन प्लेयर्स, ठीक है। इनकी बात कर लें तो नौ खिलाड़ी होते हैं, नौ खिलाड़ी होते हैं अपने बेसबॉल व खो खो में, ठीक है। सात खिलाड़ियों की बात कर लें तो सात खिलाड़ी तो कबड्डी और वाटर पोलो के एक दल में, और छः खिलाड़ियों की बात कर लें तो छः खिलाड़ी होते हैं वॉलीबॉल, वॉलीबॉल के एक साइड में छः खिलाड़ी होते हैं। अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का नेपोलियन किस गुप्त शासक को कहा जाता है? Which Gupta ruler is known as Napoleon of India? Option दिए गए हैं दोस्तों, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, कुमारगुप्त या फिर स्कंदगुप्त। तो दोस्तों इसका सही जवाब है इस समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को कहा जाता है भारत का नेपोलियन। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इसने आर्यावर्त और दक्षिणावर्त पूरे राज्यों को जीत लिया था, इसलिए इसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। भारत के नेपोलियन के साथ साथ इसको कविराज व अश्वमेघकर्ता की उपाधियां दी जाती हैं, ठीक है। चंद्रगुप्त की बात कर लें तो चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त प्रथम को कहा जाता है महाराजाधिराज और चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य। आप सबको पता होगा चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य कहा जाता है। कुमारगुप्त, कुमारगुप्त कहा जाता है, कुमारगुप्त को कौन सी उपाधि दी जाती है? तो इसको दी गई है महेंद्रादित्य की उपाधि। स्कंदगुप्त की बात कर लें तो स्कंदगुप्त की कौन सी उपाधि है? शक्रादित्य व क्रमादित्य, ठीक है दोस्तों। तो ये था आज का हमारा सेशन। यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जानकारी यदि दोस्तों आपको अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।